Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. आज का दिन गाइस इंपॉर्टेंट है crypto के लिए और ओवरऑल ग्लोबल मार्केट के लिए भी क्यों है, और उसी के साथ साथ कुछ और भी अपडेट्स जो है यहाँ पे निकल के आए हैं उन सब के बारे में आज के वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले गाइस चलेंगे एक बार हम लोग मार्केट का ओवरव्यू देखने के लिए Crypto एनालिसिस के वेबसाइट पे। और अगर आप देखेंगे मार्केट कैप 900 बिलियन का जो हम लोगों ने बात किया था उसके अंदर ये कल भी और आज भी दोनों दिन से उसके अंडर ही चल रहा है। वॉल्यूम के बारे में बात करें तो वो भी समथिंग सॉर्ट ऑफ 55 53 के बीच में, बिलियंस के बीच में यहाँ पे अभी के लिए चल रही है। इनफ्लो के डेटा के बारे में बात करेंगे तो फिलहाल अभी तक तो कुछ ऐसा बड़ा अपडेट नहीं है, पर हाँ कल एक डेटा आया था जिसके बाद लगा कि शायद कुछ पैनिक देखने को मिल सकता है, जो तकरीबन तकरीबन 3300 BTC का एक इनफ्लो आया था। इसके अलावा अगर आज के बारे में बात करेंगे तो सिर्फ एक ही है, अभी दिन भर देखेंगे किस तरीके से चलता है यहाँ पे। इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं fear and grid index की तो हम लोग फिलहाल 15 में, और लास्ट एक घंटे की अगर हम लोग बात करें तो जो हमारी ज़्यादातर कॉल है वो सेल की तरफ चल रही है यहाँ पे। ओवरऑल अगर हम लोग मार्केट के बारे में बात करें तो मार्केट फिलहाल रेडी है, जिसके पीछे के ऑब्वियस सी बात है कुछ रीजंस है, और उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न ये है कि आज सीपीआई का, कोर सीपीआई का डेटा आने वाला है, जो कि बहुत क्रूशल और क्रिटिकल है crypto के लिए भी और बाकी सारे मार्केट के लिए भी। अगर आप यूएस के मार्केट के बारे में बात करेंगे तो वो भी डाउन है, एसएनपी के बारे में बात करेंगे तो उसका भी हालत जो है यहाँ पे खराब है। सबसे पहले चलेंगे गाइस bitcoin के बारे में एक बार बात करेंगे। और करंटली गाइस जब ये वीडियो मैं बना रहा हूँ bitcoin का प्राइस है 19,400 और 500 की रेंज के बीच में। अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो एक स्पाइक आया था जो 19,200 पे हमें लेके गया था। ओवरऑल ये जो हमारा ट्रायंगल ब्रेकआउट हुआ था जो मुझे दिख रहा है अभी फोर आवर के चार्ट में, हम लोग फिलहाल अब इसी से नीचे, और ये एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे रेजिस्टेंस जो है हमारे लिए रहेगा। अभी के लिए ये देखना है कि इवनिंग में सीपीआई का डेटा आने से पहले एक बार हो सकता है हम इससे ऊपर स्पाइक करें एक मैनिपुलेट करने के लिए, और उसके बाद जब डेटा आएगा तब हमें एग्जैक्ट पता चलेगा कितना क्रिटिकल डेटा आ रहा है, एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग है या और ज़्यादा ख़राब आ रहा है, उसके बेस पे मैनिपुलेट होता हुआ दिख सकता है। ध्यान रखिएगा कि अगर डेटा ख़राब आया जो एक्सपेक्टेड है उससे ज़्यादा, तो हमें सीधा डाउन में जाएंगे हम लोग। और रेजिस्टेंस जो मैं यहाँ पे देख रहा हूँ वो जो मैं पिछले कई दिनों से आपको बता रहा हूँ वो है 17,600 का यहाँ पे, जो हमें, सॉरी उल्टा बोल दिया मैंने, सपोर्ट जो है वो हमारा 17,600 का यहाँ पे मिल रहा है, और ये लाइन अभी हमारे लिए रेजिस्टेंस के तौर पे यहाँ पे काम करेगी। इवनिंग में इंडिया के अकॉर्डिंग इवनिंग में जो डेटा है वो हमारे सामने आएगा। स्टॉक मार्केट का जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे बोला, अगर आप देखेंगे Recession और जो इन्फ्लेशन की चीज़ें चल रही हैं उन सब की वजह से एस एन पी और नैस्डैक का भी हाल ख़राब है, उनका भी डेटा जो है यहाँ पे स्लिप नीचे की तरफ जाता जा रहा है। तो खाली कई लोग जो crypto को डाउनफॉल समझ रहे हैं कि crypto का हालत ख़राब है, तो मैं बताना चाहूँगा ग्लोबल लेवल पे इन सब चीज़ों का जो है फ़र्क हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसके अलावा एक और स्टेटमेंट आया है यहाँ पे Cathie Wood की तरफ से। Cathie Wood कौन है अगर आप यहाँ पे देखना चाहें तो Cathie Wood जो है ये एक अमेरिकन इन्वेस्टर है और सीईओ और सीआईओ है आर्क इन्वेस्ट की, जो कि एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट फर्म है। तो इन्होंने यहाँ पे फाइनली ये बोला है कि Recession जो है वो ऑलरेडी आ गया हुआ है और Recession के साथ साथ यहाँ पे Deflation जो है वो भी है। तो एक बार ऑफिशियली जब तक ये चीज़ें हमारे सामने नहीं आती, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, यूएस में अनऑफिशियली ऑलरेडी इस बारे में बात हो रही है कंपनीज के अंदर कि Recession आ गया है, पर जब तक ऑफिशियली ये चीज़ें नहीं आती तब तक हम लोग एटलीस्ट इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ा सा ये बोल सकते हैं कि ऑफिशियल नहीं है तो अभी हम लोग इसको एक्सेप्ट ना करें तो ज़्यादा यहाँ पे अच्छा है, क्योंकि ऑब्वियसली कल भी हम लोगों ने डिटेल में इसके बारे में बात करी थी। इसके अलावा अगर आप ये देखेंगे तो ये वही कहानी है जो हम लोगों ने बात करी थी कि जून की इन्फ्लेशन रिपोर्ट जो आनी है, स्टॉक फ्यूचर जो है और जो स्टॉक मार्केट है उनका भी जो पूरे का पूरा ध्यान है वो अभी उसी रिपोर्ट के ऊपर है कि एक बार एग्जैक्ट पता चले किस तरीके से रिपोर्ट आ रही है और उसी के बेस पे एस एन पी भी रिएक्ट करेगा और नैस्डैक भी रिएक्ट करेगा। और हम लोगों ने कई बार देखा है एस एन पी के ऊपर ही crypto मार्केट जो है यानी कि बीटीसी जो है वो भी उसी तरीके से यहाँ पे रिएक्ट करता है। इसके अलावा एक इन सब चीज़ों के बारे में जब हम लोगों ने थोड़ी ख़राब बातें करी हैं तो एक अच्छी चीज़ भी बात करनी ज़रूरी है। तो आ, पर मेरा ऐसा नहीं मानना है, मुझे नहीं लगता 24 महीने लगेंगे यानी कि 2 साल लगेंगे। मेरा क्या मानना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। पर अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो कॉइन शेयर्स के सीएसओ है, उन्होंने यहाँ पे बोला है कि भाई जिस तरीके से मार्केट यहाँ पे चल रहा है इनके अकॉर्डिंग अगले 24 महीने के अंदर जो बीटीसी है वो अपना ऑल टाइम हाई बनाएगा और जो ऑल्ट कॉइन है वो भी अपना हाई यहाँ पे बनाएंगे। लेकिन पर्सनली मेरा यहाँ पे मानना नहीं है कि चौबीस सॉरी चौबीस महीने इन्होंने बोले, मुझे नहीं लगता इतना टाइम लगेगा। मेरा पर्सनली यहाँ पे ये मानना है कि 2023 का एंड आएगा, वो टाइम से हमें, यानी कि इन्होंने 2 साल बोले हैं पर मेरे को 1.5 साल तक उम्मीद है एक अच्छा हमें बाउंस बैक यहाँ पे देखने को मिलेगा। जिस तरीके से एक बीटीसी का साइकिल यहाँ पे चलता है, हो सकता है उससे पहले भी मिल जाए, पर मैं मैक्सिमम टाइम में यहाँ पे एक्सपेक्ट करता हूँ कि नवंबर दिसंबर तक 2023 के हमें एक जो पूरे का पूरा पैटर्न है वो कंप्लीटली रिवर्सल होता हुआ दिखाई देगा, ऐसा मेरा मानना है। जितना मैंने रिसर्च करी है, जितनी चीज़ें पढ़ी हैं, और उसके बाद धीरे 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 चीज़ें यहाँ पे बेटर हो जाएंगी। पर कोई आ, आ, लकीर नहीं है कोई ऐसी कि हाँ 2023 तक ही ये चीज़ें होंगी, उससे पहले भी हो सकती है। पर एक बार ये ग्लोबल चीज़ें जो है वो रिजॉल्व हो, यूएस में जो चल रहा है, ये रशिया यूक्रेन का फाइट है, इस तरीके के इशू एक बार सॉर्ट होंगे तो उसके बाद डेफिनेटली सारी की सारी चीज़ें रिवर्सल होती हुई हमें दिख जाएंगी। तो गाइज अभी तक फिलहाल crypto मार्केट के जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं वो यही थे। सेल्सियस के भी कुछ अपडेट्स थे पर वो मुझे लगा नहीं उसे ऐड करना चाहिए, क्योंकि पिछले कई दिनों से हम सेम टू सेम अपडेट जो है यहाँ पे देख रहे हैं। तो ये था गाइस अभी तक का अपडेट। इसके अलावा जो भी दिन भर अपडेट्स आएंगे वो सारे के सारे हम लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पर डिस्कस कर लेंगे, जिसके लिए आप टेलीग्राम को चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। Thank you friends.